हेलो दोस्तों, आज हम UDIS Plus के Student Portal का एक बहुत ही important वीडियो लेके राए हैं, जो के Student Portal का इस academic year का last काम हो सकता है, जो दो काम हमें complete करने हैं, उसमें से सबसे पहला काम है कि Dropbox status को update करना, क्यूंकि जो students आपके Dropbox में अभी show हो रहे हैं, उनके status को हमें update करना है, और दूसरा काम ह अपने school की enrollment को submit करना, जिसे school completion module भी कहते हैं, तो अगर आपका UDIS Plus का Student Portal का सारा काम complete हो गया है, तो last ये दो काम आपको करना है, तो इस काम को कैसे करना है, वो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं, तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं, कि Dropbox के status को कैसे update करना है, और उसक इसी तरह के वीडियो को आगे देखते रहने के लिए, और हमारे नए वीडियो की notification आपके mobile पर पाने के लिए, चैनल को subscribe कर लिजिए, और सामने दिये bell icon पर press करके all notification को on कर लिजिए, तो अब मैंने यहाँ पर एक school का login कर लिया हुआ है, अब Dropbox के status को update करने के लिए, सबसे तो यह second option को हमें click करना है, अब यहाँ पे जितने भी student आपके Dropbox में हैं, वो यहाँ पे show होंगे, और यहाँ पे जो आगे update Dropbox status का जो column दिया हुआ है, यहाँ पे हमें उसका status को update करना है, तो उसके लिए सबसे पहले यहाँ पे, do you want to change the Dropbox status, तो इस पे हमें checkbox पे click करना है, जैसे ही इस पे click करेंगे, तो नीचे student status और remark यह दो box open हो जाएंगे, अब यहाँ से हमें reason और remark यह दोनों select करने हैं, जैसे आप जैसे यहाँ पे student status पे मैं click करूँगा, तो यहाँ पे आपको 4 tab दिखाई देंगे, जिसमें है mark inactive, left school with TC, left school without TC, currently drop out, left school with TC, non drop out, और left school without TC, non drop out तो इस तरह से यहाँ पे 4 option आपको show होंगे, अब जब हम किसी student को drop box में डालते थे, यहाँ पे transfer certificate module के जरिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, 3 option आते थे, जिसमें left school already with TC, फिर उसके बाद mark drop out और mark inactive, लेकिन mark inactive करने के बाद, यहाँ पे जो mark inactive student होते थे, वो एक तो pass away, यानि dead होने के बाद, या फिर junk, या फिर duplicate student होगा तो, लेकिन इन तीनों के लिए एक यह option था, कि mark inactive, उसी तरह से drop out और left school with TC, यह तीन option थे, जिनकी heading सिर्फ थी, लेकिन उसना particular reason यहाँ पे selected नहीं था, तो इस वज़े से यह नया update आया हुआ है, जैसे आप मैं यहाँ show करता हूँ, अब यहाँ पे मैं, do you want to change पे click करने के बाद, यहाँ पे आप जैसे मैं select करता हूँ, mark inactive, तो आप यहाँ पे remark में आप देख सकते हैं, कि आपने mark inactive क्यों किया हुआ है, duplicate entry है, इसलिए, wrong entry है, इसलिए, या due to death, तो इस तरह से, पहले तो सिर्फ यह एक कहा गया है, क्योंकि particular reason उनको समझ में आ जाएगा, कि क्यों इसको mark inactive किया गया है, उसी तरह से यहाँ पे दूसरे option भी है, जैसे आप इस case में, यह student left school with TC है, और non dropout है, तो आप मैं यहाँ पे left school with TC करता हूँ, तो उसके बाद यहाँ पे आप देख लिए, left school with TC करने के बा इसके बाद, studying in other school in same block, यहाँ वो left school with TC हुआ है, और वो अभी जो है, वो same block में है, दूसरी school में, उसके बाद migrate to other block या फिर district, यहाँ वो किसी दूसरे district में चला गया है, या फिर block में चला गया है, उसके बाद, third option यहाँ पे, fourth option है, migrate to other state, अब यह जो student है, यह किसी दूसरे state में चला गया है, migrate to other country, यहाँ पे, अगर कोई student, country से बाहर चला गया है, तो उसको आप यह select कर सकते हैं, तो इस तरह से वो रहेगा आपके, dropbox में ही, लेकिन उसकी पूछ आपको नहीं होगी, क्योंकि वो other country में चला गया है, तो इस तरह से, यहाँ पे यह option देने का मतलब आप समझ गए होंगे, कि particular reason चाहिए उनको, कि क्यों वो dropbox में है, और उसके अलावा last option है, gone for study in open schooling, अब इस case में जो है, हमारा student, यहाँ पे migrate to other state हुआ है, तो मैं यहाँ पे इसको migrate to other state कर लेता हूँ, अब यहाँ पे हमने student status भी यहाँ पे click किया हुआ है, उसके बाद remark भी यहाँ पे select किया हुआ है, अब हमें update पे click करना है, तो मैं यहाँ पे update पे click कर लेता हूँ, student dropbox status has been updated successfully, तो इस तरह से आपको one by one जितने भी students हैं, उनको यहाँ पे उनका status जो है, dropbox status उसको update करना है, अगर आपको अभी तक instruction नहीं मिले हैं, तो जल्द ही मिल जाएंगे, तो जैसे मैंने पहले बताया, कि do you want to change the dropbox status पे click करना है, और फिर नीचे यहाँ पे दोनों जगे पे reason, यहाँ पे select करना है, जैसे ही आप first reason कोई select करेंगे, तो उससे related यहाँ पे remark open हो जाएंगे, तो उसको भी select करके update पे click कर दीजिए, तो इस तरह से आपको, आपके school के dropbox मे जितने student हैं, उनके status को update करना है, तो आप देखते हैं, जो हमने पहले बात की थी, कि यहाँ पे school completion module जो आया हुआ है, जिसमें हमें student की, जो भी enrollment है आपके school की, उसको submit करना है, तो वो किस तरह से करना है, वो हम आप यहाँ से देखते हैं, school completion module, यहाँ पे आप देख सकते है यहां पर new का जो logo है वो यहां पर show हो रहा है तो यह जो है नया module यहां पर add किया हुआ है तो इस module को complete करने से पहले आपके यहां पर total enrollment चेक कर लिजिए यहने इसमें जो भी आपका import करने का काम हो या student को add करने का काम हो वो सब complete हो चुका है तो last में ये काम हमें करना है, तो जैसे ही मैं यहाँ पर बता देता हूँ, school completion module पर click कर लेता हूँ, अब जैसे ही उस पर click करेंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते है, school completion module ये जो है, इस academic year का है, अब यहाँ पर हमें जो है, ये नीचे submit पर click करना है, लेकिन उससे पहले मैं यहाँ पर note लिखा हुआ है, the completion process can only be initiated when the status of all students are marked as completed, याने आपका जितने भी total students है, वो यहाँ पर completed में show होने चाहिए, याने जितने आपके school में student है, उतने पूरे complete में होना चाहिए, in process में कुछ नहीं होना चाहिए, और not started में भी कुछ नहीं होना चाहिए, जैसे आप यहा है, total student 91 है, और completed जो है, वो भी 91 है, याने यहाँ पर कुछ in progress में भी नहीं है, और not started में भी नहीं है, तो यह हमारा total student यहाँ पर complete हो चुके है, तो पहला point तो यह clear हो गया, अब दूसरा point है, after completion, school still can update the information of any student, याने ऐसा नहीं है कि आपने एक बार यहाँ पर submit कर दिया, तो आप student के name या फिर कुछ changes इसमें कर नहीं सकते हैं, ऐसा नहीं है, आप इसको submit करने के बाद भी अगर कुछ changes होंगे, तो वो कर सकते हैं, और उसके बाद यहाँ पर third point है, after completion, if the school does the following things, then the school will be incomplete automatically, याने अगर इन नीचे चार point दिये हुए हैं, इसमें से दुबारा अगर आपको वहाँ पर complete करना पड़ेगा, तो आप यहाँ पर इसके point दिये हुए हैं, जैसे आप इसमें नया student भी add कर सकते हैं, चाहे वो school level से हो, या block level से हो, उसके बाद import याने नया student को import कर सकते हैं, class section को shift कर सकते हैं, तो यह चारों ही काम कर सकते हैं, और करने के बाद जो है यह चारों में से कोई भी काम अगर आप करेंगे, तो यह इसको वापिस से आपको incomplete अपने आप हो जाएगा यह, तो आपको यहाँ पर complete करना पड़ेगा, तो आपको यहाँ पर complete करना पड़ेगा, तो आपको यह points को आपने अच्छे से समझ लिया है, अब उसके नीचे यह कार्ड जो है, वो यहाँ पर download हो जाएगा, academic year 2023-24 के लिए, जिसमें आपकी school की पूरी detail होगी, और उसके नीचे यहाँ पर class and gender wise enrollment, यहने total आपके school में जो enrollment है, वो class wise भी यहाँ पर show होगी, और gender wise भी show होगी, अब उसके नीचे social category wise enrollment, यहने general ESC, ST, OBC, जो भी यहाँ पर social category ह है, उस category के हिसाब से भी आपकी enrollment, यहने आपके school की strength यहाँ पर show होगी, और उसके नीचे जो है, वो minority wise enrollment, यहने minority group से अगर आपके student है, तो वो कौन से minority group में है, वो भी यहाँ पर show होगा, तो इस तरह से यहाँ पर आपको, यह जो है, school enrollment card यहाँ पर मिल जाएगा, इसको आप download कर लीजिए, अब मैं दुबारा यहाँ पर आता हूँ, तो आप हमने enrollment summary जो है, वो download की हुई है, आप इसको submit करने के लिए, यहाँ पर जो check box दिया गया है, उसके हमें tick करना है, जैसे ही आप यहाँ पर tick करेंगे, तो यह submit का जो button है, वो blue हो जाएगा, अब मैं declaration है, यानि हमने जो है, इसमें जितने student को add करना था, जो information डालनी थी, वो डाल चुके है, आज की date में, अगर इसके आगे कुछ changes होते हैं, तो आप इसको यहाँ पर दिया हुआ है note में, कि आप वो changes कर सकते हैं, इससे इसमें कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है, तो आप मैं यहाँ पर submit पर click कर देता हूँ, submit पर click करने के बाद, are you sure you want to complete data, तो इस पर हमें okay पर click करना है, अब यहाँ पर उससे पहले यहाँ पर देख सकते हैं, data can be edited after completion, यानि आप इसको complete करने के बाद भी अगर data में कुछ changes होते हैं, तो उसको आप change कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पर okay पर click कर देता हूँ, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, thanks for submitting student data, completion date जो है वो show हो रही है, और time यहाँ पर show हो रहा है, तो इस तरह से यह जो school completion module है, इसको आपको complete करना है, I hope आप समझ गए होंगे कि इसको किस तरह से complete करना है, सबसे पहले तो dropbox status को update करना है, और उसके आपको अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा तो like करना और share करना न भूले, और हमारे whatsapp channel को join करने के लिए, description box में उसकी link दी हुई है, वहाँ पर click करके आप हमारे whatsapp channel को join कर सकते हैं, और अगर यह video अच्छा लगा तो like जरूर कीजिए, और share कीजिए, और आगे इसी तरह की वीडियो को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर लिजिए और सामने दिये bell icon पर press करके all notification को on कर लिजिए, thank you for watching